गाइज आज के दिन Home First Finance 7.25% से भी ज़्यादा गिरा है। अभी जिस टाइम मैं ये वीडियो बना रहा हूँ 10:40 हो रहे हैं, इस टाइम में ये 7.23 के आसपास गिरा हुआ है और ये इससे भी ज़्यादा गिरा था। ओके, ये नीचे 675 से भी नीचे जाके अभी वापस आया है। तो मैंने सोचा कि इसके ऊपर एक वीडियो बनाना ज़रूरी है क्योंकि बहुत ही अच्छी कंपनी है। अगर fundamental इसके देखे जाएँ और technical भी देखा जाए तो ये कंपनी बहुत अच्छी है, ठीक है। और एक तरह से देखा जाए तो बजाज फाइनेंस के साथ इसका कंपैरिजन किया जाता है। तो क्यों किया जाता है वो इसके fundamental में हम लोग चेक कर लेते हैं, लेकिन पहले इसको कंपेयर करते हैं बजाज फाइनेंस के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जब से इसकी लिस्टिंग हुई है तब से Home First Finance ने 35% का प्रॉफिट दिया है और वहीं पे बजाज फाइनेंस जो कि नंबर वन स्टॉक है उसमें 9.37% का ही प्रॉफिट है। लेकिन जब आप इसके सेक्शंस देखेंगे बीच-बीच में, देखिए यहाँ पे ये साथ में थे, फिर यहाँ पे बजाज फाइनेंस ऊपर चला गया, होम फर्स्ट नीचे रहा, फिर यहाँ पे होम फर्स्ट ऊपर चला गया, बजाज फाइनेंस नीचे था। और ये फेज़ देखेंगे आप ट्वेंटी ट्वेंटी टू का बीच का जो है, यहाँ पे Home First Finance नहीं गिरा लेकिन बजाज फाइनेंस बहुत ज़्यादा गिरा। फिर यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ गया था। जो भी है आप लेवल्स देखिए, लगभग लगभग ये लोग ना एक साथ ही चलते हैं। सिर्फ इसी जोन में ये अपने जो डिफरेंस थे थोड़े ज़्यादा हो गए थे इनके, लेकिन उसके बाद आप कहीं पे भी देखिए, और एक ये जोन, बाकी और कहीं पे भी आप देखेंगे ये एक ही जैसे चल रहा है, है ना, लगभग लगभग वैसे ही चल रहा है। तो अभी के टाइम पे बजाज फाइनेंस नीचे है और होम फर्स्ट ऊपर है। तो अगर आप ये कंसिडर करोगे ना कि ये जो जॉइंट्स बनते हैं, जैसे यहाँ पे ये क्रॉस होता है, यहाँ पे क्रॉस होता है, तो अभी के हिसाब से आप देखोगे तो बजाज फाइनेंस आपको एक अच्छा स्टॉक दिखेगा अगर हम लोग कंपेयर करें Home First Finance से। क्यों? क्योंकि बजाज फाइनेंस अभी नीचे है तो फ्यूचर में क्रॉस करके बजाज फाइनेंस ऊपर चला जाए और Home First Finance ऐसे नीचे आ जाए। ऐसा हो सकता है, बोल रहा हूँ मैं, ऐसा होगा कोई ज़रूरी नहीं है और इतना बड़ा डिफरेंस होगा ये भी ज़रूरी नहीं है, ठीक है। मेरा ये डिफरेंस बताने का सिर्फ मोटो यही था कि आपको ये दिखाना कि Home First Finance और बजाज फाइनेंस लगभग लगभग आसपास ही चलते रहते हैं। लेकिन जब बात करेंगे इनके मार्केट कैप की तो इसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, ठीक है। तो ये देखिए Home First Finance जो है वो सिक्स थाउजेंड करोड़ की कंपनी है, जबकि बजाज फाइनेंस थ्री लाख करोड़ की कंपनी है। ज़मीन आसमान का फ़र्क है। लेकिन तब भी अगर इतनी छोटी कंपनी इतनी बड़ी कंपनी के जैसे ही परफॉर्म कर रही है, इसका मतलब मेरी प्रेफरेंस तो ये छोटी कंपनी होगी, because small cap companies जितनी भी होती है ना उनमें थोड़ा स्कोप ज़्यादा होता है। अगर उनके प्रॉफिट्स वगैरह अच्छे शो हो रहे हैं तो इनमें स्कोप्स बहुत ज़्यादा होता है। जो ऑलरेडी बड़ी कंपनी हो गई है उसमें स्कोप थोड़ा सा ना लिमिटेड हो जाता है कि अब ये कितना ग्रो करेंगे, हर चीज़ कर लिया, अब क्या करेंगे, नया क्या करेंगे, क्योंकि हर कंपनी को कुछ नया करते रहना पड़ता है। मार्केट में अगर उनको प्रॉफिट पिछले साल से ज़्यादा दिखाना है तो कुछ ना कुछ नया करते रहना है। तो ये तो बहुत कुछ कर चुके हैं। अब और भी ऐसा नहीं है कि ये मतलब अब नीचे गिर जाएंगे या अब कुछ प्रॉब्लम हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं बोल रहा हूँ मैं। हमारे आपसे बहुत ज़्यादा स्मार्ट है इनके अंदर जो काम करते हैं लोग, तो वो लोग इसमें प्रॉफिट लाने के लिए कुछ ना कुछ अच्छा कर ही देंगे। लेकिन छोटी कंपनीज़ में ऐसी ग्रोथ अगर शो हो रही है, इसका मतलब इनमें स्कोप बड़ी कंपनी से बहुत ज़्यादा होगा। आई होप मैं समझा पाया कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। तो आज के दिन Home First Finance गिरा क्यों? अभी देखिए हम लोग बात ही कर रहे हैं और ये सेवन परसेंट पे आ गया, मतलब ये रिकवर कर रहा है। ये देखिए बात करते करते सिक्स पॉइंट नाइन, ठीक है। तो आज ये गिरा क्यों? आ, मेरे हिसाब से अभी मैंने इसमें कोई न्यूज़ देखा नहीं है, मार्केट में कोई न्यूज़ नहीं देखा है, लेकिन मेरे हिसाब से इसका रीज़न सिंपल वही है जो कल था बजाज फाइनेंस का, ठीक है। तो बजाज फाइनेंस क्यों गिरा था? ये गिरा था रिलायंस के न्यूज़ की वजह से कि रिलायंस जो है इस इंडस्ट्री में एंटर कर रहा है, ठीक है। तो रिलायंस एक बहुत बड़ा नाम है, आपने देखा है कि जैसे टेलीकॉम में आते ही इसने बाकी टेलीकॉम कंपनीज़ को बंद कर दिया, सिर्फ एयरटेल ही सर्वाइव कर पाया, बाकी लगभग सारी ही कंपनीज़ इसके सामने ख़त्म हो गई। तो वैसे ही लोग थोड़ा रिलायंस किसी भी इंडस्ट्री में घुसे तो लोग पैनिक करते हैं दूसरे स्टॉक्स में, है ना। तो अभी रिलायंस ने इसमें एंट्री करने की बात कही है बजाज फाइनेंस की इंडस्ट्री में, और उसी इंडस्ट्री से Home First Finance भी बिलोंग करता है। तो यही रीज़न है कि Home First Finance, देखो Home First Finance क्या है, स्मॉल कैप कंपनी है। तो ये तो आप लोगों को पता है या नहीं पता नहीं, और जो इस जो स्टॉक मार्केट में होंगे काफ़ी दिन से उनको पता होगा कि जब भी कोई पैनिक क्रिएट होता है किसी इंडस्ट्री में तो उसमें गिरने वाली जो सबसे स्लोएस्ट कंपनीज होती हैं वो होती है बिग कैप्स, जैसे बजाज फाइनेंस। और जो सबसे ज़्यादा स्पीड में नीचे जाएंगे ना वो होते हैं स्मॉल कैप्स, जैसे कि Home First Finance. तो यही रीज़न है, ये रिलायंस का ही रीज़न है कि Bajaj finance, home first finance और बाकी इस तरह की कंपनीज़ जो हैं वो आजकल एक दो दिन से बहुत पैनिक मोड में चल रही हैं। लेकिन मुझे, मेरे जैसे इन्वेस्टर के लिए और मेरी थॉट वाले इन्वेस्टर के लिए इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता अनटिल अनलेस ये कंपनीज़ अपने क्वार्टरली प्रॉफिट्स अच्छे दिखाते रहें, ठीक है। मार्केट बहुत बड़ा है, पूरा मार्केट रिलायंस कवर नहीं कर सकता, और मार्केट में सर्वाइवल के लिए इस तरह की ग्रोइंग कंपनी कुछ ना कुछ कर ही लेगी, ठीक है। मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ। तो मुझे जब भी इस तरह के स्टॉक्स में अच्छे फंडामेंटल और technical fundamental जो भी अच्छे स्टॉक्स होते हैं, इनमें जब भी मुझे मौका मिलेगा मैं इन्वेस्टमेंट पक्का करूँगा। हाँ, ये मैं कर सकता हूँ कि इन्वेस्टमेंट का अमाउंट जो मैंने पहले सोचा था उससे थोड़ा कम कर सकता हूँ, अपना रिस्क थोड़ा सा कम करने के लिए, अदरवाइज़ मैं इन्वेस्टमेंट तो पक्का करूँगा। चलिए ये देखिए, ये है net sales, annual net sales का चार्ट जो कि कंटिन्यूअस ग्रोथ में है। अभी इसमें एक क्वार्टर ऐड होना बाकी है। और ये है ईयरली नेट प्रॉफिट का चार्ट, और इसमें आप देख सकते हैं क्या कमाल की ग्रोथ है। इसमें और एक क्वार्टर ऐड होना बाकी है तो ये यहाँ कहीं बनेगा, ठीक है। तो ग्रोथ आप देख रहे हो, कंटिन्यूअस ग्रोथ है गाइस, कंटिन्यूअस ग्रोथ है। तो ये लिस्ट तो हुई थी कोविड के टाइम पे ही, और मैंने कई सारे वीडियोस में बताया था कि कचड़ा कंपनीज भी ऊपर चली गई थी, लेकिन उन कचड़ा कंपनीज़ के बारे में पता कैसे चला? वो कचड़ा कंपनीज़ जो है प्रॉफिट्स शो नहीं कर रही थी, बस ऊपर जा रही थी, ठीक है। लेकिन ये प्रॉफिट शो कर रही है, इसका मैनेजमेंट स्ट्रॉन्ग है और ये टेक्निकली भी ऊपर जा रही है। जैसा कि बजाज फाइनेंस करती है, ये भी एक फिनटेक कंपनी है, ठीक है। ये भी होम फर्स्ट फाइनेंस एक टेक्नोलॉजी यूज़ करने वाली कंपनी है, जो टेक्नोलॉजी यूज़ करती है अपने फाइनेंशियल बिजनेस में। तो जितने भी फाइनेंस की कंपनीज़ है उसमें सबसे ज़्यादा ग्रो करने वाली कंपनीज़ आपको इसी चीज़ को यूज़ करते हुए दिखेंगे। तो चलिए बाकी चीज़ों के बारे में बात करते हैं। 6016 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। आर ओ सी, आर ओ ई अभी के टाइम पे बहुत गिरे हुए हैं क्योंकि ऑब्वियसली इसके प्रॉफिट्स बहुत ज़्यादा पिट चुके हैं। डेट इसके ऊपर नहीं देखना चाहिए बिकॉज ये एक फाइनेंशियल कंपनी है, तो इनको डेट लेना पड़ता है डेट देने के लिए। प्रमोटर्स होल्डिंग कुछ खास नहीं है, 33.5% है, जिसमें से इन्होंने कुछ भी गिरवी नहीं रखा है। डिविडेंड ये नहीं देते, इसीलिए ये पूरा का पूरा जो इसमें ग्रोथ दिखता है वो इनके स्टॉक्स में दिखता है। तो जो आप पैसा लगाओगे उसमें आपको ग्रोथ पक्का मिलेगी, है ना। अगर आप डिविडेंड के लिए करना चाहते हो तो ये कंपनी आपके लिए नहीं है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे उतना कुछ खास मुझे नहीं दिख रहा। खास जो मुझे दिख रहा है वो है इसकी वैल्यूएशन का चार्ट। ये देखिए, मीडियन कितना है, 42.2। अभी का वैल्यूएशन कहाँ पे है, 28.2। बहुत ज़्यादा अंडर वैल्यूड हो चुका है ये स्टॉक। और जो सबसे अच्छी चीज़ मुझे किसी भी स्टॉक में लगती है वो लगती है ये पहाड़, जो ये ऊपर चढ़ते हुए पहाड़ है ना ईपीएस के, ये सबसे अच्छी चीज़ होती है। किसी भी स्टॉक के बारे में सबसे ज़्यादा जो चीज़ बोलती है वो होती है ये ईपीएस की चार्ट, ठीक है। देखिए कंटिन्यूअस ग्रोथ, किसी भी आप टाइम का लीजिए वो ऊपर ही गया है। अब देखिए इस इंडस्ट्री में मैंने आपको बोला कि बजाज फाइनेंस के साथ हम लोग कंपैरिजन कर रहे हैं, तो ये प्योरली बजाज फाइनेंस के साथ कंपेटिटर नहीं है। ये जो फाइनेंस करती है कंपनीज ये उनके साथ कॉम्पिटिटर है मेन, ठीक है। लेकिन चार्ट में हमने देख लिया कि ये चलता बजाज फाइनेंस के जैसा ही है, लेकिन इसके जो थोड़े बहुत मेन स्टॉक्स हैं ना, हम लोग इसके साथ भी थोड़ा कंपैरिजन करते हैं। चलिए देखते हैं। अभी देखिए इसका पीई आवास फाइनेंस का ज़्यादा है, है ना, तो इसको मार्केट ने वैल्यू दिया हुआ है। एप्टस, इसका पीई ज़्यादा है, इसके साथ कंपैरिजन करेंगे हम लोग। और, और तो बाकी नॉर्मल दिख रहे हैं कंपनीज, तो चलिए इन दोनों के साथ ही कर लेते हैं क्योंकि ये दोनों कंपनीज भी बहुत अच्छी हैं और मार्केट में बहुत ज़्यादा टाइम इनको नहीं हुआ है। तो आवास और एप्टस के साथ हम लोग इसको कंपेयर करते हैं। तो देखिए, अगर आप इसको मैक्स कर दोगे तब तो ये आपको आवास फाइनेंस, इस आवास फाइनेंस जो है वो थोड़ा पहले लिस्ट हुआ था, तो इसलिए वो उसका चार्ट थोड़ा अलग ही दिखेगा, है ना। और आप ये भी देखोगे Home First Finance, ये भी थोड़ा अलग ही दिखेगा क्योंकि एप्टस जो है यहाँ कहीं पे स्टार्ट हुआ था। तो हम लोग क्या करेंगे, इसका फाइव ईयर करके देखेंगे, अभी भी ये वैसे ही है, वन ईयर करके देखेंगे तो अब ये दिख रहा है कि हाँ तीनों एक जगह पे है। तो ये जिस जगह पे थे वहाँ से किसी ने अगर इन्वेस्टमेंट किया होगा तो Home First Finance में ये ब्लू वाली जो लाइन है ये Home First Finance की है, ठीक है। तो Home First Finance में उनको पॉइंट फोर टू परसेंट का प्रॉफिट हुआ होगा, लेकिन बाकी जो कंपनीज़ है उसमें ट्वेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा का लॉस हुआ है, ठीक है। तो इस हिसाब से भी अगर आप देखें तो इनके साथ वाली जो कंपनीज़ है एप्टस और आवास, इन दोनों से भी Home First Finance बेटर है। प्रॉफिट एंड लॉस देखेंगे तो शानदार है, देखिए डबल डिजिट जो हमारा फेवरेट है, डबल डिजिट है तो फेवरेट है। सी ए जी आर अभी नहीं बना है ज़्यादा, तो वन ईयर का तो ऑब्वियसली मार्केट बहुत ज़्यादा पैनिक में है, तो वन ईयर वाला हम लोग बहुत ज़्यादा नहीं देखते। बैलेंस शीट में रिजर्व्स आप चेक करेंगे तो कंटिन्यूस ग्रोथ है। बोरोइंग्स आप देखेंगे तो बोरोइंग्स देखना नहीं होता है, लेकिन बोरोइंग्स भी आप देखेंगे तो ये बढ़ रहा है, तो इसको हम लोग काउंट नहीं करेंगे इसके लिए क्योंकि ये फाइनेंशियल कंपनी है, लोन देने वाली कंपनी है। फिक्स्ड एसेट आप देखेंगे तो ये बहुत अच्छे से बढ़ रहा है, है ना। तो इसको मैं टू आउट ऑफ टू दे सकता हूँ। देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर आप चेक करेंगे तो प्रमोटर्स के पास जो भी स्टेक था वो इनके पास अभी भी उतना ही है, लगभग थोड़ा बहुत कुछ पॉइंट्स में डिफरेंस आया है। एफ आई आई में आप देखेंगे तो इन्होंने कुछ अपना स्टेक कम ज़्यादा कम ज़्यादा किया है बीच बीच में। और म्यूचुअल फंड्स की बात करेंगे तो म्यूचुअल फंड ने इसमें बहुत ज़्यादा अपना स्टेक कम कर दिया है सितंबर में और दिसंबर में। तो सबसे ज़्यादा पैनिक जो इसमें हुए हैं वो म्यूचुअल फंड ही हुए हैं। अभी एक चीज़ मुझे नहीं समझ में आ रही है कि यहाँ पे जब हम लोग म्यूचुअल फंड की डिटेल्स हम लोग चेक करते हैं तो इसमें ऑरेंज क्लोव इन्वेस्टमेंट का लास्ट जो दिखा रहा है वो दिखा रहा है जून 2022 में, और उसके बाद ही इसमें आ, कमी दिखी है। फिर इनका भी बेसमर का भी ये यहीं तक दिखा रहा है, फिर उनके बाद कमी है। लेकिन जब हम लोग लेकिन जब हम लोग इस पर क्लिक करते हैं तब ये दिखा रहा है कि इनका Home First Finance में जो स्टेक है वो अभी भी है और उतना ही है। और इवन अगर बेसमर का देखा जाए तो बेसमर के पास भी स्टेक उतना ही है। तो to be frank I really do not know कि ये क्या रीज़न है इसका कि ये यहाँ के बाद शो नहीं कर रहा। लेकिन अगर उस चीज़ को ना देखें तो ये जो चेंज है ना ये बहुत ही बुरा दिख रहा है। बाकी इसके अंदर पब्लिक ने तो हैवीली Buying कर रखी है, ठीक है। आप यहाँ देखो ग्यारह बारह तेरह चल रहा है और यहाँ सडनली पचास।
तो पचास परसेंट की स्टेक तो पब्लिक के ही पास है। तो जब भी ऐसा कुछ होना तो थोड़ा डरावना लगता है ये देखने में, क्योंकि अगर इसमें से कोई बहुत बड़ा प्लेयर अगर निकला तो सबसे ज़्यादा फंसने वाले हम बेचारे रिटेलर्स ही होंगे। तो आपको इस चीज़ को देख के अगर थोड़ा खौफ आ रहा है तो आप इस स्टॉक से दूर रह सकते हो। लेकिन जिन लोगों को थोड़ा डेयर करना है और इसमें थोड़ा रिस्क लेना है, उनके लिए मैं इसके लेवल्स बता देता हूँ। देखिए, सच बोलूँ तो इसका वीडियो मुझे थोड़ा पहले बनाना था, क्योंकि जो इसका फर्स्ट लेवल बन रहा है वो बन रहा है 680 के पास, ठीक है। और आज इसने क्या किया है, आज इसने 672 के आसपास आके इसने रिवर्सल लिया है, ठीक है। तो ये अगर मैं आपको पहले बता देता तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते थे। अभी के टाइम पे ये 688 चल रहा है, है ना, 688 चल रहा है। ये 700 के भी ऊपर चला गया था अभी थोड़ी देर पहले। तो हमारा पहला जो लेवल है वो 680 है, जो कि था कब का, ये है मार्च 15 तक के लिए, ठीक है। मार्च 15 के बाद ये चेंज हो जाएगा, तब ये इनवैलिड हो जाएगा। लेकिन इसके बाद के जो दो लेवल्स रहेंगे वो वैलिड रहेंगे पूरे साल के लिए। तो इन केस अगर ये यहाँ से नीचे जाता है तो इसमें जो सेकेंड लेवल बनेगा वो होगा 545 का, और जो तीसरा लेवल बनेगा वो होगा 400 का, ठीक है। तो ये है मेरे तीन लेवल्स जिस पे मैं पर्सनली Buying करूँगा, ठीक है। मैं अपने बारे में भी बता देता हूँ, मैंने यहाँ पे Buying की है, मेरे पास ये 675 में मैंने इसको ऐड किया है। कितना ऐड किया है, जितना मुझे इन्वेस्ट करना था उसका 25% और बाकी नेक्स्ट 25% मैं यहाँ पे करूँगा और बाकी 50% मैं यहाँ पे करूँगा। तो मैंने अपने कई सारे वीडियोस में ये बताया है कि मैं इन्वेस्टमेंट किस तरह से करता हूँ, पैसे किस तरह से डिवाइड करता हूँ। और ये जो फर्स्ट लेवल है, मैं फिर से बता रहा हूँ, ये जो फर्स्ट लेवल है ये सिर्फ मार्च 15 तक ही वैलिड है, नेक्स्ट मंथ में ये फिर चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो मैं अपने आगे आने वाले वीडियोस में भी ये रिपीट करता रहूँगा, लेकिन आप जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, रेगुलर व्यूअर्स हैं, वो ये चीज़ ध्यान रखना, मैं कभी भी अगर फर्स्ट लेवल बता रहा हूँ तो वो उस महीने के 15 तक ही वैलिड रहेगा। आपके कुछ डाउट्स अगर बच गए हैं तो आप मुझे कमेंट्स में बता दीजिए, मैं उसे सॉल्व कर दूंगा। और अगर कोई और स्टॉक आप रिव्यू में देखना चाहते हैं तो आप उसका नाम कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।